Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे assessment worksheet number thirteen for class ninth, विषय सामाजिक विज्ञान है और ये वर्कशीट आपके लिए twenty fifth of January two thousand twenty two के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है स्टूडेंट्स उसमें हम पार्ट चार जो है आपका जलवायु, उसके रिगार्डिंग जो है यहाँ पे आपको असेसमेंट वर्कशीट दी गई है। ठीक है, इस चैप्टर के क्वेश्चंस आपको इस वर्कशीट में दिए गई हैं। सो वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए, मैक्सिमम अंक आपको यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन है, कुल यहाँ पे टेन जो है आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। फर्स्ट फाइव आपके क्वेश्चन वन वन मार्क के रहेंगे, सिक्स सेवन क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का है और एट्थ नाइन्थ आपका थ्री मार्क्स का है एंड क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो आपका फाइव मार्क्स का रहेगा। तो इस तरह से आपको मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया गया है। तो वन बाय वन हम सारे क्वेश्चंस के आंसर जो है वो करेंगे। पहला प्रश्न है, प्रश्न एक, आम्र वर्षा से आप क्या समझते हैं? तो वर्षा ऋतु आरंभ होने से पहले यह वर्षा केरल और पश्चिमी के तटीय मैदानी भागों में होती है। आम की फसल के लिए उपयोगी होने के कारण ही इसे क्या कहा जाता है? आम्र वर्षा कहा जाता है। प्रश्न दो है, मई के दे मई में देश के उत्तर पश्चिमी भागों का तापमान सामान्यतः कितना रहता है? तो मई में तापमान औसतन लगभग बत्तीस से चालीस डिग्री सेल्सियस होता है। प्रश्न तीन है, मासिनराम किन पहाड़ियों में स्थित है? तो मासिनराम जो है वो खासी की पहाड़ियों में स्थित है। ये आप आंसर में लिख देंगे। प्रश्न चार है, उत्तरी भारत में धूल भरी आंधियों का क्या महत्व है? तो धूल भरी आंधियां अस्थायी रूप से आराम पहुंचाती हैं क्योंकि ये तापमान को कम कर देती हैं तथा अपने साथ ठंडे समीर और हल्की वर्षा लाती हैं। तो ये जो है क्या रहेगा, महत्व रहेगा, ठीक है, जो धूल भरी आंधियां आती हैं उसका। प्रश्न पाँच है, शीतकाल में पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ किस समुद्र से उत्पन्न होता है? तो शीतकाल में पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ भूमध्य सागर से उत्पन्न होती हैं। क्लियर, कहाँ से होती हैं स्टूडेंट्स? भूमध्य सागर से। प्रश्न छः है, गर्मी के मौसम में पहाड़ियाँ ठंडी क्यों हो जाती हैं? तो देखिए, गर्मी के मौसम में क्या है, पृथ्वी की गोलाई के कारण प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है, यानी दिशा के ऊपर निर्भर करता है कि किस किस तरह से पृथ्वी की जो दिशा है जो है वो सूर्य के किस एंगल पर पड़ती है। ठीक है, कि सूर्य की जो सूर्य रेखाएं हैं वो पृथ्वी के ऊपर किस तरह से पड़ती हैं, कौन से अक्षांश उसके सामने होते हैं, उस चीज़ के ऊपर निर्भर करता है। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, तापमान जो है वो विषुवत वृत्त से, ठीक है, तापमान विषुवत वृत्त से, ये आप थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा, विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर सामान्यतः घटता जाता है। तो हमने देखा था ना गोलाई जो है देखिए कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे क्या होता है कि तापमान जो है जब हम ध्रुव की तरफ जाते हैं तो तापमान घटता है और जब हम विषुवत वृत्त की ओर आते हैं तो तापमान बढ़ता चला जाता है, ठीक है। और इसीलिए जो पहाड़ियाँ हैं वो गर्मी के मौसम में भी कैसी रहती हैं, ठंडी होती हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए प्रश्न सात है, भारत में सर्दियों में मौसम शुष्क क्यों रहता है? तो सर्दियों के दौरान मानसून जो है वो नमी से भरी हवाएं, मानसून नमी से भरी हवाएं पीछे हट जाती हैं, जिससे उत्तरी राज्यों में नमी लाने वाली हवाओं की दिशा उलट जाती है और ये दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ जाती हैं। इसी कारण हमें शुष्क मौसम का अनुभव होता है सर्दियों में, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा। प्रश्न आठ है, भारतीय मानसून की तीन प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो भारत की ऋतुओं का वार्षिक चक्र मानसून पवनों द्वारा नियंत्रित तथा नियमित रहता है। ठीक है, यानी कोई जो मानसून यानी जो भारत में बारिश आती है वो किसके कारण आती है? वो मानसून पवनों के कारण आती है और वो भी नियमित जो है वो नहीं रहती है, ठीक है। दूसरा क्या है, मानसूनी वर्ष एक वर्ष में कुछ दिनों, वर्षा एक वर्ष में कुछ दिनों तक ही होती है। और तीसरा आप लिख देंगे मौसमी भारी वर्षा और सूखा मानसून की सामान्य क्या है, विशेषताएं हैं। यानी जब मानसून आती हैं तो बहुत ज़्यादा भारी वर्षा हो जाती है, लेकिन जब मानसून नहीं होती है तो क्या हो जाता है, सूखा जो है वो देखने को मिलता है। ये निश्चित नियमित नहीं है वर्षा की इतनी ही होगी, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग वर्षा देखने को मिलती है। जैसे मौसिनराम में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, राजस्थान में बारिश जो है पश्चिमी क्षेत्र में बिल्कुल नहीं होती है। तो इस तरह से अनियमितताएं देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट देखिए प्रश्न नौ है, मानसून के आगमन के समय राजस्थान का पश्चिमी भाग लगभग शुष्क रहता है, इस कथन के समर्थन में तीन कारण दीजिए। तो भारत का यह राज्य उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर पर स्थित है। नंबर दो है, गर्मियों में पश्चिमी भाग में निम्न वायु दाब का होना, ठीक है, तो ये कारण है जिसके कारण ये भाग लगभग शुष्क रहता है। और अरावली पर्वत के कारण राजस्थान में कम तथा अनियमित वर्षा का होना। एक्चुअली जो अरावली पर्वत है राजस्थान में, उसके समांतर मानसून जो है वो निकल जाती है, ठीक है, उसके समानांतर निकलने के कारण वो टकरा कर बारिश नहीं कर पाती है, तो इसीलिए अरावली पर्वत के कारण भी राजस्थान में कम तथा अनियमित वर्षा होती है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए प्रश्न है, क्या भारत में वर्षा का वितरण असमान है? अपने उत्तर के समर्थन में पांच कारकों का उल्लेख कीजिए। तो आंसर लिखेंगे हाँ, भारत में वर्षा का वितरण असमान है, ठीक है। इसके कारक क्या रहेंगे? पहला कारक है अनियमित मानसूनी पवनें। तो भारत में वर्ष में मानसूनी पवनें जो हैं वो क्या हैं, अनियमित हैं, यानी ऐसा नहीं है कि सारा साल मानसूनी पवनें जो हैं वो रहती हैं, ठीक है। दूसरा है भूमध्य रेखा से दूरी। तो भूमध्य रेखा से दूरी भी भारत में वर्षा का असमान वितरण का क्या है, कारक है।
तीसरा है समुद्र तल से दूरी भी भारत में असमान वर्षा का कारण है। और चौथा आप लिख देंगे धरातलीय स्थलाकृतियाँ, कहीं जो है पहाड़ हैं, कहीं मैदान हैं, तो धरातलीय स्थलाकृतियाँ भी असमान वर्षा के प्रमुख कारकों में से एक हैं। पांचवा है जो है असमान प्राकृतिक वनस्पति भी वर्षा के असमान वितरण में योगदान देती है। तो ये क्या हो जाएंगे, ये कारक हो जाएंगे जो कि जिम्मेदार हैं, रिस्पॉन्सिबल हैं भारत में वर्षा के असमान वितरण के लिए। तो ये थी आपकी आज की असेसमेंट वर्कशीट। आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई डाउट है तो बच्चों पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। So thanks for watching, have a nice day.